Welcome friends, तो आज हम review करने वाले हैं netflix इंडिया पर पिछले हफ्ते रिलीज हुई South Korean web series Sweet Home का। तो काफ़ी लोग के कमेंट्स भी थे इस सीरीज़ को review करने के लिए। तो बेसिकली ये जो सीरीज़ है आपको netflix पर कोरियन के साथ साथ हिंदी और इंग्लिश के साथ देखने को मिल जाएगी और सबटाइटल्स भी मौजूद हैं। बात करें सीरीज़ की तो इस सीरीज़ में आपको कुल 10 एपिसोड्स देखने को मिलते हैं, जहां पर हर एक एपिसोड 40 से 50 मिनट के लेंथ का है। तो ये जो सीरीज़ है बेसिकली जो ज़ॉम्बी टाइप की फिल्में होती हैं उसी तरह की ये फिल्म है या फिर कहें सीरीज़ है, जहां पर इंसान जो है वो मॉन्स्टर्स में तब्दील होते हैं। अब क्या वजह है इंसान के मॉन्स्टर्स में बदलने की, क्या ये कोई इन्फेक्शन है या फिर इसके पीछे है कोई और वजह, और कौन हीरो बन के सामने निकलेगा इस सीरीज़ में और कौन इंसानों को बचाएगा इन मॉन्स्टर्स से, यही हमें आखिर तक इस पूरी सीरीज़ में देखने को मिलता है। तो 10 एपिसोड लंबे इस वेब सीरीज़ को देखने के बाद तो मेरा जो ओपिनियन है इस सीरीज़ के लिए वो ये है कि ये जो सीरीज़ है मुझे ठीक ठाक लगी। ऐसा नहीं है कि बहुत ही मतलब कुछ खास या बहुत ही कुछ अलग थी या फिर बहुत ज़्यादा अच्छी लगी, और ऐसा भी नहीं था कि जिस डिपार्टमेंट की या फिर जिस जॉनरा की ये सीरीज़ है वहाँ पर हमें कुछ बहुत ज़्यादा डिसअपॉइंट करती है। तो ओवरऑल ठीक ठाक थी। कुछ ऐसे चीज़ थे जो मैं एक्सपेक्ट कर रहा था जो मुझे नहीं मिले। तो बात करें सबसे पहले कुछ पॉजिटिव्स की, तो जब सीरीज़ की स्टार्ट होती है तो काफ़ी सारे कैरेक्टर्स हमें देखने को मिलते हैं और लगभग 3-4 कैरेक्टर्स ऐसे हैं जिनके पीछे हमें एक मिस्ट्री देखने को मिलती है। वो कैरेक्टर्स ऐसे क्यों बिहेव कर रहे हैं, क्या है उनके पीछे का राज, कौन अच्छा है कौन बुरा है। तो ये जो चीजें हैं वो हमें कुछ हद तक कहूंगा कि पांचवें एपिसोड तक बांधे रखती है और पांचवें एपिसोड के बाद जो चीजें हैं वो खुलना स्टार्ट हो जाती हैं। तो ये जो मिस्ट्री थी सभी कैरेक्टर्स के लिए, वो जो चीजें हैं वो हमें कहीं ना कहीं सीरीज के साथ जोड़े रखती है। इसके अलावा सीरीज के दौरान हमें जितने भी इंसानों के और मॉन्स्टर्स के बीच की भिड़ंत देखने को मिलती है, जो चेस सीक्वेंसेस, जो फाइट सीन्स देखने को मिलते हैं, उन्हें भी काफी अच्छी तरीके से फिल्माया गया है। और कहना चाहूंगा कि अगर आप एक थ्रिल के लिए अगर आप इस सीरीज को देखने बैठे हो या देखना चाहते हो तो जो थ्रिल है वो आपको अच्छा खासा एक्सपीरियंस हो जाएगा इस सीरीज के द्वारा। इसके अलावा बात करें सभी एपिसोड्स की, तो पहला जो एपिसोड था वो काफी मतलब कहूंगा कि इंटरेस्टिंग था क्योंकि शुरुआत हो रही होती है। उसके अलावा पूरे एपिसोड की बात करें तो कहूंगा कि आखिर के जो दो एपिसोड थे वो लगभग काफी इंटरेस्टिंग थे, जिनमें से सबसे आखिरी वाला जो एपिसोड था वो सबसे बेहतरीन एपिसोड था क्योंकि वहां पर हमें अच्छा इमोशन, अच्छा ट्विस्ट और जो एक उतार चढ़ाव है कैरेक्टर्स के अंदर वो भी देखने को मिलता है। तो वो जो आखिर एपिसोड था वो बहुत ही अच्छा था और अगर वो सभी चीजें हमें सारे के सारे एपिसोड्स में देखने को मिलते और उतनी अच्छी तरीके से देखने को मिलते तो हो सकता था कि ये जो सीरीज है इसका जो एक्सपीरियंस है वो और दुगना बढ़ सकता था। तो ओवरऑल जो आखिर एपिसोड है वो उसकी जान है और कहना चाहूंगा कि ये जो सीरीज जब खत्म होगी तो अगर आप आखिरी एपिसोड तक कंटिन्यू करते हो तो आप जरूर इंटरेस्टेड रहोगे सीजन 2 के लिए, क्योंकि ये सीरीज इस हिसाब से खत्म होती है कि एक उम्मीद देती है कि इसका जो अगला सीजन होगा वो काफी इंटरेस्टिंग रहने वाला है। इसके अलावा इस फिल्म का जो बैकग्राउंड म्यूजिक है वो भी मुझे बहुत पसंद आया। जो टाइटल ट्रैक है वो बहुत ही बढ़िया था, उसमें एक अपने टाइप का ही एक एलिवेशन था जो जो लोग लड़ रहे होते हैं उन्हें एक वॉरियर के तौर पे जिस तरह से वो गाना, वो बैकग्राउंड म्यूजिक पेश करता है, वो काफ़ी सीन्स को बहुत ही बढ़िया बनाता है और काफ़ी कैची बैकग्राउंड म्यूजिक है और मेरे हिसाब से आपको भी ज़रूर पसंद आएगा। इसके अलावा जितना भी ग्राफिक वर्क है, जो मॉन्स्टर्स के डिज़ाइन वगैरह, CGI वगैरह है, तो वो काफ़ी डिसेंट है। इतना कहूँगा कि एक वेब सीरीज़ के तौर पर काफ़ी अच्छा है, इतना कुछ मतलब बचकाना नहीं लगेगा। जिसमें से सबसे पहला जो मॉन्स्टर हमें देखने को मिलता है वो सबसे खतरनाक है। हालांकि ये जो पूरी वेब सीरीज़ है ये एक वेबटून जो कि सेम नाम से थी, sweet home नाम से ही है, मैं नेट पर देख रहा था, तो ये उसी से पूरी की पूरी उसकी एडेप्टेशन है और वहाँ पर जिससे जिससे मॉन्स्टर्स थे वैसे ही मॉन्स्टर हमें इस सीरीज़ में भी देखने को मिलते हैं। तो ग्राफिक वर्क और कैमरा वर्क वगैरह जो है इस सीरीज़ का काफ़ी डिसेंट है, हमें अच्छा देखने को मिलता है। तो टेक्निकली ये जो फिल्म है ये काफ़ी अच्छी थी। अब आते हैं नेगेटिव्स पर और बताता हूँ कि ये सीरीज़ मुझे कहाँ पर निराश कर गई। तो इस किस्म की जो वेब सीरीज़ होती है यहाँ पर, या फिर कहें जो फिल्में होती हैं ज़ॉम्बीज़ वाली, जहाँ पर इंसान एक पल के लिए काफ़ी एक साथ जुड़ते हैं, कुछ लोग नफरत करते हैं एक दूसरे से, कुछ लोग बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं एक दूसरे से, एक दूसरे को बचाने की कोशिश करते हैं, एक दूसरे को मतलब मरने के लिए छोड़ देते हैं। तो इस किस्म की जो वेब सीरीज या फिर फिल्में होती हैं तो यहाँ पर इमोशंस बहुत ज़्यादा वर्कआउट करते हैं, क्योंकि यहाँ पर सबसे ज़्यादा ज़रूरत ये होती है कि कैरेक्टर्स के साथ हमें इमोशनली कनेक्ट किया जाए, और वहीं पर ये जो सीरीज है थोड़ी सी मतलब कमज़ोर पड़ जाती है। सीरीज में हमें काफ़ी सारे कैरेक्टर्स देखने को मिलते हैं जिनमें अलग शेड है, जिनके अंदर एक लेयर है, पर फिर भी वो कैरेक्टर्स हमारे साथ इतनी अच्छी तरीके से नहीं जुड़ पाते हैं कि जब उनकी मौत हो या फिर वो किसी परेशानी में हो तो हमें भी दुख हो। तो इस वजह से जो इमोशनल कनेक्शन था वो उतना बेहतरीन नहीं बैठ पाता है। फिर भी अगर जितने भी लोग मरते हैं उनमें से जो आखिर में जो आपको मरता हुआ नजर आएगा वो जो चीज़ है वो थोड़ा सा इमोशनल है, क्योंकि उस कैरेक्टर को बहुत लंबा खींचा गया है और उसके दौरान आपके साथ थोड़ा बहुत इमोशनल कनेक्शन बैठ जाता है। अदरवाइज जो इमोशनल कनेक्शन है वो और बेहतर तरीके से बन सकता था। सीरीज में आपको अच्छे कैरेक्टर्स देखने को मिलेंगे, बुरे कैरेक्टर्स देखने को मिलेंगे, पर जो बुरे कैरेक्टर्स हैं उन्हें उस हिसाब से बुरा नहीं दिखाया गया कि अगर उनमें कहूँगा कि जो एक ट्रांसफॉर्मेशन हमें देखने को मिल भी जाए तो हमें बहुत ज़्यादा शौक लगे। तो जो एक ट्रांसफॉर्मेशन है कैरेक्टर्स में वो भी एक तरह से प्रिडिक्टेबल हो जाता है। तो ओवरऑल कहा जाए तो ये जो सीरीज है या फिर कहीं जो पहला सीजन है इस सीरीज का, इसको आप तभी देखो अगर आप मतलब ज़ॉम्बीज वाली, मॉन्स्टर्स वाली फिल्में देखना पसंद करते हो और कुछ थ्रिलर देखना चाहते हो तो आप इस सीजन को देख सकते हो। एक्सपेक्टेशंस थोड़ी सी कम रखिएगा तो ये जो सीजन है आपको निराश नहीं करेगा। हाँ, ये कह सकता हूं कि जैसे ये सीजन खत्म होगा आप सेकेंड सीजन को लेकर थोड़े से इंटरेस्टेड जरूर रहोगे, एक्साइटेड जरूर रहोगे, क्योंकि जो एंडिंग है वो काफी अच्छी हुई है और एक उम्मीद के साथ हुई है कि जो सेकेंड सीजन आएगा वो पहले सीजन से काफी अच्छा होगा। तो मेरी तरफ से sweet home को 5 में से 3 स्टार। अगर आपने ये सीरीज या फिर कहीं वेब सीरीज देख ली है तो आपकी क्या राय है इस सीरीज के बारे में, मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। मिलते हैं हमारे अगले फिल्म review के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।